DD Kisan, बदलते भारत की शान। DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, DD Kisan देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ राधिका चौधरी। राजस्थान के बीकानेर में पहुंच गए हैं और बीकानेर के बेनीसर गांव में बात हो रही है राजस्थान के विकास की, बात कर रहे हैं राजस्थान के किसानों की, बात कर रहे हैं सरकारी योजनाओं की, किसानों के पास सरकारी योजनाएं किस तरह से पहुंचती हैं। चलिए, चंद कदमों की दूरी है, इन्हीं पगडंडियों से होते हुए किसानों के घर चलते हैं। बहुत स्वागत। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं कि हमारे जो राजस्थान के किसान हैं धोरों की धरती पर क्या लगाते हैं और क्या क्या यहाँ पर होता है। नमस्कार जी।
नमस्कार राधिका जी, आपका बेनीसर गांव में स्वागत है। और मेरा नाम गौरी शंकर है, मैं रिटायर चीफ टीएनसी रेलवे से बीकानेर से हूँ। और
बड़े नौकरी वाले लोग रहते हैं मुझे यहाँ लग रहा है।
वो पिताजी की जगह लग गए थे सर।
अच्छा,
और हमारे यहाँ पढ़े लिखे भी काफ़ी हैं, काफ़ी लोग हैं, एजुकेशन है, एसपी तक के रेंज में हमारे गांव के लोग हैं और अभी भी मौजूद हैं,
काफी लोग हैं, एजुकेशन अच्छा है, पढ़ाई अच्छी है, अच्छा जी। अब खेती बाड़ी की बात पूछेंगे, जितने भी अधिकारी बैठे हुए आगे, कभी आए हैं आपके खेतों में?
आए हैं और हम समय समय पे हमारे को शिक्षा भी दी है कि भाई ये बीज डालो, ये बीज इतना होता है, ये इतना होता है। और हमारे गांव के बीज बदन जी हैं, ये अपना पाँच सौ इक्यावन नंबर बीज अच्छा उत्पादन करा रहे हैं, ग्यारह का एवरेज खुल एक एक्स्ट्रा दे रहा है, ग्यारह कुंटल भी
पाँच सौ इक्यावन वाला बीज आपने कब से लगाना शुरू किया?
हमने तो इसी साल बाया है, उससे पाँच सौ दस था पहले,
उससे पहले कौन सा बीज था? तो 510 से 551 में आए तो फर्क कितना हुआ?
एक डेढ़ कुंटल भी एक बीघा में अंतर पड़ गया, ज़्यादा हुआ है ये उत्पादन बढ़ गया।
उत्पादन बढ़ गया। और क्या क्या सुविधाएं जो है विभाग से, सरकार से आपने ली है?
विभाग से सरसों हमें मिली है, अब सरसों की बिजाई की है और सरसों थोड़े बहुत सूंप की बिजाई की है और हम ये इसबगोल और दूसरी खेती करते हैं, पशुपालन करते हैं।
पशुपालन भी करता है? ठीक है, बैठ जाइए, धन्यवाद जी। आप भी खड़े हो जाइए सर।
नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार मैडम, मेरा नाम अमरचंद है।
अमरचंद जी, आप खेती बाड़ी के साथ और क्या करते हैं?
खेती बाड़ी है, दूध का धंधा है, गाय हाँ पशुपालन।
यानी कि पशुपालन भी है। कितनी गायें हैं आपके पास?
चार गाय है, दो भैंस है।
तो अभी पीछे मैंने देखा था लंपी बीमारी काफ़ी समस्या थी उसकी।
हाँ।
मोस्टली पशुपालन को लेकर कोई बीमारी की समस्या आती है तो आपके लिए यहाँ पर डॉक्टर वगैरह है?
हाँ डॉक्टर साहब है ना, जाफर साहब है।
सम्मान निधि आती है वो दो हज़ार रुपये खेत वाले?
हाँ दो हज़ार दो हज़ार रुपया।
उज्ज्वला योजना जो फ्री वाले गैस सिलेंडर मिल गए आपके घर को?
ना बे कौन राशन राशन कौन मैडम।
राशन? अच्छा नहीं है। बिजली घर में आ, बिजली की बात करूं, पानी की बात करूं, सुविधाएं हैं?
हाँ सब सुविधा है।
सड़कें हैं घर से? अगर आजकल कहते हैं कि घर घर सड़क पहुंच गई है, घर घर रोड पहुंच गई है।
हाँ घर घर आले रोडा बनेड़ी है। हाँ घर घर रोड पहुँच गई।
आप भी तिलहन की यानी कि मूंगफली लगाता है?
हाँ मूंगफली खेती करा।
कितने बीघा में कितना क्विंटल हो जाती है?
अभी दस कुंटल बिक गई है, मतलब हेक्टर में चालीस कुंटल।
आप सोचिए एक बीघा में दस क्विंटल ले रहे हैं, इतना उत्पादन कैसे बढ़ा?
हाँ। ये तो नई नई तकनीक वानी पाँच सौ दस नंबर, पाँच सौ इक्कीस, इक्यावन नंबर बीज, आप ये बीजों पर फर्क, बहुत फर्क पड़ियो।
यानी कि अगर हमारे किसान भाइयों को अच्छा बीज मिल जाए तो खेती अच्छी हो सकती है।
हाँ तो खेती अच्छी है,
लेकिन राजस्थान की खेती पहले से बहुत बदल गई है।
बहुत ज़्यादा।
जैसे
जैसे पहला पाँच कुंटल सात कुंटल बिक गई होती, अब ये नए नए तरीके के बीज है, अब मैं दस कुंटल ग्यारह कुंटल बारह बारह कुंटल भी बिक गए बैठे बीज।
जी धोरों की धरती में सब कुछ हो सकता है अगर
हाँ सब सब मेहनत करने वालों चाहिए।
मेहनत करने वाला चाहिए।
हाँ।
बैठ जाइए, सब कुछ यहाँ पर होता है, लेकिन देखिए विभाग विज्ञान केविके की कितनी मदद होनी चाहिए वो किसान ही बता पाएगा। नमस्कार जी,
नमस्कार राधिका जी, बेनीसर गांव में आपका स्वागत है। मैं आर्मी से रिटायरमेंट हूँ और अभी किसानों की सेवा कर रहा हूँ। मैं कृषि विभाग में नौकरी कर रहा हूँ और इसी गांव से हूँ। पिछले चार साल से किसानों के बीच में किसानों प्रति सेवा दे रहा हूँ।
आप क्या क्या मदद करते हैं किसानों की? के
किसानों की सबसे ज़्यादा है कि यहाँ बार बार एक ही फसल बोते हैं तो न्यूट्रिएंट्स की कमी पड़ जाती है।
जी।
तो मिट्टी की जांच और पानी की जांच किसानों को बताता हूँ। यहाँ बीकानेर के अंदर सुविधा है, वहाँ जाके करवा ले, या कृषि पर्यवेक्षक गाँव में है या मैं भी हूँ, तो अगर वो सैंपल मेरे को ला के देते हैं, मैं ला के उनको देता हूँ तो उनको पता चल जाता है ज़मीन में किस चीज़ की कमी है। अगर वही देंगे, खर्चा अगर कम करना है तो वो ज़मीन के अंदर न्यूट्रिएंट्स की पता करने से ही हो पाएगी।
जी, यानी कि कितनी अच्छी बात इन्होंने बताई कि हम अगर एक ही भोजन खाएंगे तो पेट भी खराब हो सकता है।
बिल्कुल सर,
वैसे ही अगर एक ही ज़मीन में एक ही फसल की बुआई करेंगे तो हमारे ज़मीन के जो तत्व है वो खत्म हो जाएंगे।
ख़त्म हो जाएंगे। तो मिट्टी की जांच करवाने से ही पता चलेगा।
तो हमारे किसानों ने तो किसानों ने बदलाव किया,
बिल्कुल किया मैडम।
क्या लगाते हैं वो? दूसरा फसल कौन सी लगाता है?
दूसरी फसल अभी सब गुड़ लगाने लगे, अभी इसमें भी कम पानी में और कम मूंगफली है कि पाँच सौ इक्यावन है, वो चार महीने में पक रही है। एक सैंतीस नंबर बीज है, वो मैंने खुद ने अपने खेत में ट्राई किया है। तीन तीन महीने की फसल है और अभी दो बीघा के अंदर मेरे पंद्रह कुंटल वो मूंगफली हुई है, तो वो तीन महीने में पक जाती है।
तीन महीने में पकने वाले भी बीज आ गए हैं।
बीज आ गए में वो इस बार मैंने डेमो के तौर पर मेरे ही खेत में लगा रखी है।
जी, तो अब आप किसानों को बताएंगे वो?
बिल्कुल बताने के लिए मैंने लगाया, वो पहले मैं चेक कर लूँ कि किसानों को इतना नुकसान नहीं हो।
एक बार तालियां भाई इनके लिए। बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद जी।
सर क्या नाम है आपका?
ओम प्रकाश नाम है।
क्या करते हैं आप?
मैं तो खेती बाड़ी का ही काम करता हूँ।
खेती बाड़ी का काम करते हैं। अच्छा ओम प्रकाश जी, खेती में कहते हैं कि सरकार कह रही है कि हम ढाणी ढाणी पहुंच रहे हैं, सारी सुविधाएं दे रहे हैं। सुविधाओं का मतलब हो जाता है किसानों को जागरूक कर रहे हैं, जानकारी दे रहे हैं। मिल रही है यहाँ पर?
नहीं मिल रहे तो ये
मिल रही है। विभाग वाले मदद करते हैं, विज्ञान वाले?
बिल्कुल मदद करते हैं।
अच्छा नाम बताइए, कौन आता है आपके बीच?
नहीं तो इस बार तो मेरा काम पड़ा नहीं, क्योंकि मैं बारानी खेती करता हूँ तो, तो इतना ज़्यादा मेरा काम नहीं पड़ता है।
हम्म।
ये कुएँ वाले हैं उनके काम ज़्यादा पड़ता है। इनके बीच में रहता हूँ तो ये बताते हैं कि आते हैं लोग।
पशुपालन भी है साथ में?
हाँ है।
ठीक है, बैठ जाइए। जब किसान जो हमारा है पशुपालन करता है तो पशुओं को लेकर यहाँ पर किस तरह से काम हो रहा है उस पर बात करेंगे। सर नमस्कार जी,
नमस्ते राधिका जी,
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम डॉक्टर ज़फ़र अहमद है। मैं यहाँ पे राजस्थान सरकार पशुपालन विभाग की तरफ से राजकीय पशु चिकित्सालय बेनीसर में पशु चिकित्सा अधिकारी के पद पे सन 2012 से यहाँ पे काम कर रहा हूँ इस गांव में।
2012 यानी कि 2024, काफी समय हो गया है। अब तो आप हमारे किसानों की नब्ज को समझ पाए होंगे, खेतों को समझ पाए होंगे। अब धीरे धीरे मैं देख रही हूँ कि पशुओं की तादाद जो है घट रही है या बढ़ रही है?
मैडम, आपको जान के बहुत ही अच्छा लगेगा <clears throat> कि पूरे भारत में राजस्थान आज की तारीख में पूरे भारतवर्ष में मिल्क उत्पादन में नंबर दो पर है, और जो कि इस 21वीं पशु गणना जो अभी चल रही है, इसके बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि पूरे भारतवर्ष में राजस्थान गुजरात और उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ते हुए एक नंबर पे आ जाएगा। क्योंकि जो आप देख रहे हैं, हमारा जो किसान है, हमारे राजस्थान का जो किसान है, हमारी सदियों से पशुपालन इस अर्थव्यवस्था का दूसरा चक्का रहा है। अगर पहला चक्का हमारा खेती है तो दूसरा चक्का हमारा पशुपालन रहा है। कितनी भी विकट स्थितियां हैं, कितना भी सूखा पड़े, राजस्थान का किसान कभी हार नहीं मानता। उसका सबसे बड़ा कारण है कि पशुपालन को इसने हमेशा अपने साथ में रखा है। अभी हमारे तरफ से, सरकार की तरफ से हमारी योजनाएं चल रही हैं, जिसमें हम राष्ट्रीय जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड है, जिसे हम देसी देसी गाय बोलते हैं, उनके संवर्धन की राज्य सरकार द्वारा और केंद्र सरकार द्वारा एक योजना चल रही है, जिसमें हम इनका कृत्रिम गर्भाधान करके जो हमारी लुप्त हो रही हैं गायें, जैसे कि राठी है, साहिवाल है, थार पारकर है, गिर है, इन गायों का संवर्धन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उस पर राज्य सरकार और केंद्र सरकार बहुत काम कर रही है, जिसमें चिकित्सालय में निःशुल्क रूप से एआई की जाती है।
पशुओं में यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या पाला जाता है?
पशुओं में यहाँ पे सबसे ज़्यादा इस जो गांव है इसमें गायें हैं, लेकिन अब धीरे धीरे भैंसें भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आ रही हैं, और छोटे जानवरों में भेड़ और बकरियों का भी पालन है।
अब आप डॉक्टर हैं तो आप बताएंगे कि हमारे किसानों को सबसे ज्यादा कौन सी समस्या का सामना करना पड़ता है पशुपालन में?
देखिए मैडम, पशुपालन में सबसे ज़्यादा जो बड़ी समस्या किसानों के साथ आती है कि इनके पशु ये ज़्यादातर लोग अपनी ढाणियों में, खेतों में रहते हैं और पशुधन भी वहीं रह, रहते हैं। गांव में जनरली जो आप गांव देखेंगे, गांव में आपको उस घर के मुखिया बूढ़े बुजुर्ग लोग ही मिलेंगे, और जो भी यंग पीपल हैं जो काम करने वाले हैं वो अपने पशुओं को सब ढाणियों में रखते हैं। तो हमारे साथ भी सबसे बड़ी समस्या यही आती है कि हमें अपनी योजनाओं को फील्ड में इम्प्लीमेंट करने के लिए सुदूर ढाणियों में अपने ही साधनों द्वारा जाना पड़ता है, तो ये एक सबसे बड़ी समस्या आती है। हालांकि हम समय समय पे कैंप्स लगाते हैं, गौशालाओं में भी कैंप्स लगाते हैं और अवेयरनेस भी देते हैं। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं।
लेकिन जो आपने कहा कि मिल्क उत्पादन में नंबर दो पर है, ये बात सच भी है, लेकिन जो हमारा किसान मिल्क उत्पादन करता है उसके लिए मार्केट की सुविधा है यहाँ पर?
मैडम, सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि मिल्क किसान तो उत्पादन करता है, वही जो फसल वाली बात है, जैसे एमएसपी है, मिल्क की भी कोई एमएसपी नहीं है। कम से कम एक देसी गाय का आप एक लीटर दूध की कॉस्ट ही जब किसान को पचास से साठ रुपये लीटर पड़ती है, अगर वो उसको कागज़ों पे कैलकुलेट करे, लेकिन हमारा किसान कभी कैलकुलेट नहीं करता। जब उसका दूध खरीदा जाता है तो वही दूध पच्चीस से तीस रुपये किलो जाता है। इस वजह से किसान को इसमें लॉस होता है। तो जो अपना मार्केट का फ़ायदा मिलना चाहिए वो दूध पे मिल नहीं पाता, केवल उत्पादन से नहीं, दूध का भाव और घी का भाव मिलना चाहिए, भाव नहीं मिल पाता है।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। सर आप भी खड़े हो जाइए। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका पूरा?
नमस्कार राधिका जी, मेरा नाम डॉक्टर केशव मेहरा है। मैं विषय विशेषज्ञ हूँ कीट विज्ञान में और कृषि विज्ञान केंद्र बीकानेर पर कार्यरत हूँ।
अच्छा, तिलहन की बात करें, क्योंकि कीटों की अगर आप बात कर रहे हैं, तिलहन में हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा मूंगफली होती है, तो सबसे ज़्यादा कौन सी बीमारी आती है?
मूंगफली में यहाँ पे काली जड़ जिसको बोलते हैं, कॉलर रॉट जिसको बोलते हैं हम हमारी भाषा में, उसकी समस्या ज़्यादा आती है।
हम्म।
और उसके पीछे आने के पीछे एक रीज़न ये है कि यहाँ बार बार जैसे भी हम किसान भाई बता रहे थे कि निरंतर रूप से हम यहाँ पे मूंगफली की पैदावार ले रहे हैं, और क्योंकि ये एक फफूंद से जनित बीमारी है तो फफूंद क्या ज़मीन में ऑलरेडी प्रेजेंट रहता है, और नेक्स्ट सीजन जब ये इस फसल को लगाते हैं तो उसके द्वारा क्या है, बीमारी उस नए पौधे में फैल जाती है।
तो समाधान?
समाधान के लिए हम इनको बीजोपचार बताते हैं और समय समय पर जो स्प्रे करने होते हैं वो विभिन्न प्रशिक्षण के माध्यम से और विभिन्न परीक्षण के माध्यम से इनको समझाते हैं ताकि उस बीमारी को नियंत्रित करके अच्छा उत्पादन ले सकें।
तो केवीके यहाँ पर नया कौन सा बीज दे रहा है हमारे किसानों को?
जैसे अभी हमने आर जी पाँच सौ दस यहाँ पे दिया था, वो दे रहे हैं। साथ ही अभी हमारा रुझान ये है कि जो किसान है, जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि पानी का जो स्तर है वो नीचे जा रहा है, एक हज़ार फीट तक नीचे जा चुका है। जैसे कि बहुत अच्छा एक किसान भाई जिनको हमने बताया था टी जी सैंतीस ए जो वैरायटी है, ये एक शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी है जो जल्दी पक करके तैयार हो जाती है और उत्पादन में भी इतना ज़्यादा कमी नहीं आती। जैसे उन्होंने बहुत अच्छा प्रोडक्शन भी लिया है, तो हम चाहते हैं कि किसान उसकी ओर शिफ्ट होएँ और हम चाहते हैं कि जो मूंगफली ले रहे हैं, मूंगफली की जगह ये कॉटन के ऊपर शिफ्ट हैं, क्योंकि कॉटन की फसल का बूंद बूंद सिंचाई पर भी ले सकते हैं। तो उसकी वजह से क्या होगा, जो पानी का जो स्तर गिर रहा है तो कहीं ना कहीं हमें आकर रुकना होगा। उत्पादन भी और किसान की आमदनी भी प्रभावित ना हो, लेकिन उत्पादन भी अच्छा मिले, तो इसकी और कृषि विज्ञान केंद्र कार्यरत है।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद फोन हाजिर होता है, आप कहीं मत जाइए।
हर साल लाखों एकड़ खेतों में पराली जला दी जाती है, जिससे प्रदूषण बढ़ता है। इतना ही नहीं, खेतों में तीन चार बार पराली जलाने से खेत बंजर भी होने लगते हैं। अगली फसल की तैयारी के लिए क्या यही अंतिम विकल्प है? नहीं, पराली प्रबंधन के पर्यावरणीय विकल्प भी हैं। स्ट्रॉ बेलर मशीन का प्रयोग। स्ट्रॉ बेलर मशीन पराली को गट्ठर में बदल सकता है। पराली से जैविक खाद बनाई जाती है, जो खेतों की मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाती है। पराली को मशीनों द्वारा मिट्टी में दबाना, इसके लिए सुपर सीडर जैसी मशीनों का उपयोग किया जाता है। सरकार किसानों को पराली उपकरणों पर 50% तक की सब्सिडी देती है। किसान भाई पराली प्रबंधन की योजनाओं का लाभ उठाएं, पर्यावरण को बचाएं।
अगली फसल का टेम तो इब कभी थोड़ा ही रह गया।
ताऊ किसी फसल होई?
बेटा फसल तो ठीक है, ये भी अब पक के तैयार होगी। ये भी इसने काट के और पराली ने जला के फिर नई फसल बोने की तैयारी करूंगा।
पराली जला के?
हाँ।
ताऊ तू पर्यावरण तो खराब करेगा, गेली मारी सेहत भी खराब करेगा। फसल का दाना ही जरूरी नहीं होता, बचे हुए अवशेष भी बड़े काम के होस हैं। इनकी जैविक खाद बना के तू मिट्टी की उपजाऊ शक्ति ना और बढ़ा सका है। और तो और इसकी जो पराल बचेगी ना उसने बेच के अलग तो मुनाफा भी ले सका है।
हाँ, इस पराली से इको फ्रेंडली पेपर और थर्माकोल बनाया जाता है। पराली का उपयोग जैव ईंधन और हस्तशिल्प बनाने में भी किया जाता है। इसका उपयोग मशरूम की खेती, डिस्पोजेबल प्लेट्स और कटलरी बनाने में भी होता है। पराली समस्या नहीं, संसाधन है। किसान भाई पराली ना जलाएं, पराली से अपनी आय बढ़ाएं।
ब्रेक के बाद बहुत स्वागत, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। केवीके से आए हुए हैं, नमस्कार जी।
नमस्कार राधिका जी, मैं doctor M L Regar, associate professor at Krishi Vigyan Kendra.
जी सर, क्या क्या कार्यभार रहता है आपके पास, क्या क्या भूमिकाएं होती हैं आपको करनी पूरी?
कृषि विज्ञान केंद्र किसानों के लिए तत्पर रहता है मैडम, लेकिन कृषि विज्ञान केंद्र किसानों को ट्रेनिंग, जो प्रशिक्षण, डिमॉन्स्ट्रेशन और कृषि विज्ञान केंद्र राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत दलहन व तिलहन दोनों पे ही कार्य कर रहा है। दलहन के अंदर मूंग, मोट और चना के डिमॉन्स्ट्रेशन देता है और तिलहन के अंदर सरसों और मूंगफली के डिमॉन्स्ट्रेशन किसानों के खेत पर लगाते हैं।
आजकल सर बहुत सारी बीमारियां आ गई हैं, आप दलहन और तिलहन दोनों की बात कर रहे हैं, मूंग मोठ में भी बहुत सारी समस्या आती है, तो हमारे किसानों को उपचार के लिए आप लोग उनको जानकारी देते हैं या उन्हें बाजार में ही जुड़ना पड़ता है?
देखिए मैडम, हम जब डिमॉन्स्ट्रेशन देते हैं तब उसके साथ पहले किसानों का चयन करते हैं। जैसे एक गांव में 25 किसानों का चयन किया और 25 किसानों का पूरा डिटेल लेकर के और एनालिसिस करते हैं कि इनकी दिक्कत क्या है। जो दिक्कत होती है जैसे कि वीड की दिक्कत, बीमारी की दिक्कत और कीड़ की दिक्कत और भी कोई दिक्कत हो, उसी पे हम ज़्यादा फोकस रखते हैं और उसी पे हम देते हैं।
ठीक है, कितने हेक्टेयर में यहाँ पर मूंगफली होती है?
यहाँ पे कम से कम 300 हेक्टेयर के लगभग मूंगफली होती है डूंगरगढ़ में, तिलहन और दलहन भी लगभग इतनी ही होती है, क्योंकि खरीफ में और रबी में दोनों सीजन में लगभग मूंग, मोट और चना होता है।
तिलहन और दलहन? ठीक है, बैठ जाइए सर। एक और अधिकारी हमारे बीच बैठे हैं कृषि विभाग से। सर नमस्कार जी।
नमस्कार राधिका जी, मेरा नाम बनवारी लाल सैनी है, मैं उद्यान विभाग विभाग में वरिष्ठ कृषि पर्यवेक्षक हूँ श्री डूंगरगढ़ में।
जी, फील्ड में सर, यहाँ का अगर मैं फील्ड देखूँ काफ़ी बड़ा है, तो कहाँ कहाँ पहुँच गए, कितने गाँव तक पहुँच गए आप?
मैम मेरा जो कार्य क्षेत्र है वो पूरा ब्लॉक ही है, पंचायत समिति क्षेत्र श्री डूंगरगढ़ में लगभग सौ के लगभग गांव है, पूरा ही है।
अच्छा।
और आप यहाँ पे जो ये पानी की समस्या है इसके लिए मैम मैं किसानों को बगीचा लगाने के लिए सजेस्ट करूँगा मैम। उसमें ये अपने पारंपरिक जो फसलें हैं इससे लगभग दो गुना या तीन गुना आमदनी होती है मैम।
अच्छा, तो बगीचे में आप क्या क्या देते हैं इनको, क्या क्या लगा सकते हैं लोग?
हाँ, बगीचे में मैम नींबू वर्गीय लगा सकते हैं, जैसे नींबू, माल्टा, किन्नू और अनार की यहाँ पे अच्छी खेती होती है और किसान यहाँ पे हैं जिनके बगीचे लगे हुए हैं।
कितने किसानों के पास अनार की खेती है, यानी कि बगीचे की लगाया हुआ है?
मैम यहाँ पे अभी तो एरिया इसका थोड़ा ही है, लगभग 20 या 25 हेक्टेयर के आसपास एरिया होगा और इस पारंपरिक फसल से मैम दो गुनी और तीन गुनी आमदनी कर रहे हैं वो।
हम्म। क्या बात है, हमारा किसान अगर दो से तीन गुना, वैसी पानी की समस्या है, मूंगफली खरीदने में भी इनको इतनी समस्या आ रही है, बेची नहीं जा रही है, तो इन्हें करना क्या पड़ेगा, शुरुआत कैसे करें वो?
मैम शुरुआत के लिए ये सिर्फ एक हेक्टेयर में यानी चार बीघा में एक बगीचा लगा के अपनी शुरुआत कर सकते हैं। और जैसे मान लो आप देखिए यहाँ पे जो खेत होते हैं ना वो ऊंचे नीचे होते हैं, ऐसे ऐसे जैसे मान लो खेत का बहुत ऊंचा हिस्सा हो जहाँ पे मतलब नॉर्मल फसलें नहीं लगा, वहाँ पे एक किसान बगीचा लगा सकता है अपना, तो वो उसकी ज़मीन भी काम आ जाएगी और इससे इन इनकी इतनी एक्स्ट्रा आमदनी हो जाएगी कि जैसे पूरे साल का जो खेत का खर्चा होता है ना वो उस एक, एक हेक्टर के बगीचे से निकल जाएगा।
हाँ। अच्छा, अगर आप बगीचे की बात करते हैं तो हमारे किसान भाई कहते हैं कि जो यहाँ का वातावरण है वो इसके अनुकूल है।
मैम अनुकूल है, लेकिन बगीचा थोड़ा बहुत ये बता रहे हैं कामयाब नहीं होने के कारण है वो कि अपने किसानों के यहाँ थोड़ी जानकारी का अभाव है मैम।
हम्म।
यहाँ पे किसान अपनी पारंपरिक फसलें करता है, बगीचे की जानकारी इनको इतनी नहीं है।
हम्म।
मतलब यहाँ पे बगीचे मतलब किसानों के फेल हुए हैं मैं मानता हूँ, लेकिन सारे नहीं हुए हैं। जिन किसानों ने जानकारी ली वो अब अच्छी आमदनी कर रहे हैं आज की डेट में।
तो आप बताइए कि एक बगीचा एक हेक्टेयर की बता दीजिए, एक बीघा में उन्हें बगीचा लगाना है तो वो कैसे लगाए कि बर्बाद ना हो?
एक हेक्टर में मैम बगीचा लगाना है, उसका ज़्यादा खर्चा नहीं है, पचास से साठ हज़ार रुपये में एक हेक्टर का बगीचा लग जाएगा आपका, नींबू वर्गीय या अनार या आप जो भी लगाना चाहते हो इतने खर्चे में।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
और इसको कामयाब करने के लिए मैम इस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, पारंपरिक फसलों से ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा।
पौधा कहाँ से लेकर आए?
पौधा मैम जैसे अपने यहाँ पे राजहंस नर्सरी है और जो एनएचबी द्वारा रजिस्टर्ड जो भी नर्सरी है उनसे अपन पौधे ले सकते हैं।
अच्छा,
इसकी फाइल लगानी पड़ेगी और इसके मैम टारगेट फुल रहते हैं। और बिल्कुल मैम, एक हेक्टर में तीस हज़ार रुपये तक अनुदान देती है सर।
क्या सरकार भी इसमें मदद कर रही है? सरकार एक बगीचा लगाने पर
हाँ सरकार, हाँ एक हेक्टर में, और एक किसान चार हेक्टर तक लगा सकता है बगीचा।
तो तीस बाई चार कर लीजिए तो उन्हें
लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये का अनुदान मिल जाएगा किसान को।
ठीक है, बैठिए। यानी कि बगीचा लगाने पर किसानों को अनुदान भी दिया जाता है। हमारा किसान बगीचा भी लगा सकता है अपनी खेती के साथ साथ, अगर उसे ज़्यादा फायदा चाहिए तो। और भी हमारे यहाँ पर किसान है, अन्नदाता है। नमस्कार जी।
नमस्ते राधिका मैम, बेनीसर गांव में आपका हार्दिक स्वागत है। वैसे मैं किसान का काम तो नहीं करता, फिलहाल अभी 2015 से मैं यूरोप के इटली रहता हूँ, लेकिन मेरे तीन ट्यूबवेल है, किसान परिवार से बिलोंग करता हूँ।
तो आपने कहा कि तीन ट्यूबवेल बनाई हुई है। अब आप मुझे बताइए कि कितना बदलाव पहले से इस गांव में आ गया है?
बदलाव आया है, बिल्कुल आया है, पैसे भी आ रहे हैं गाँव में। क्यों बदलाव आएगा तो जाहिर सी बात है इनकम होगी तो इनकम को पैसे भी आएंगे।
हम्म।
लेकिन एक्चुअली होता क्या है मैडम कि <clears throat> जैसे अभी मूंगफली की फसल निकालेंगे, दस लाख की फसल हो जाएगी, लेकिन किसान के पास लास्ट में मतलब शुरू से कीटनाशक का और मेंटेनेंस का खर्चा इतना ज़्यादा बढ़ जाता है।
हाँ,
और रही बात लास्ट में जब फसल जाती है तो ट्वेंटी फाइव क्विंटल से ज़्यादा उनका वो नहीं होता एम एस पी रेट पे, तो उस हिसाब से वो किसान थोड़ा लॉस में चला जाता है।
तो दूसरा आप विकल्प बताइए क्या होना चाहिए, सरकार इसके लिए क्या करे?
विकल्प ये होना चाहिए कि ऐसा कोई बीज हो जिसमें एक तो कीटनाशक कम हो, वो खर्चा अपना कम हो जाएगा, और जब मैं मंडी में माल जाए तो पूरा एम एस पी रेट पे तुले।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद, आप खड़े हो जाइए। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार राधिका जी, मेरा नाम बेगनाथ है।
आज हम तिलहन की बात कर रहे हैं, राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा, तिलहन और दलहन आप क्या लगाते हैं?
अभी तो मूंगफली भी हो रखी है। इस साइड पानी थोड़ा ठीक है, इस साइड थोड़ा पानी भारी है, वो मूंगफली थोड़ी कम मानता है।
कितनी ट्यूबवेल है आपके पास और कितनी हो जाती है मूंगफली?
तीन ट्यूबवेल है, तीनों पे। अभी ये साइड है पानी सही, इसमें तो दस का एवरेज बैठ जाता है।
ये टोटल मूंगफली कितनी ले लेते हैं आप?
टोटल हो जाता है पाँच सौ क्विंटल।
500 क्विंटल लेने वाले किसान, देखिए इतने बड़े किसान हमारे बीच बैठे हैं और किसान उसे बस यही कहते हैं एक छोटी सी खेती करता हूँ, तो थोड़ी सी मूंगफली लगाता हूँ। अच्छा, जितनी 500 क्विंटल लगाते हैं वो बाजार में बेच पाते हैं?
नहीं, वो तो पच्चीस क्विंटल ही है वो तो, बाकी तो मंडी में बेचनी पड़ती है, भाव नहीं मिलता ना उसका, भाव नहीं मिलता ना, एम एस पी रेट नहीं मिलती ना।
बाकी कहाँ बेचते हैं? अच्छा, भाव ठीक से नहीं मिलता है। अच्छा, भाव वाली समस्या समझ में आई। उसके अलावा ये बताइए कि ट्यूबवेल कब से कर रहे हैं आप?
ट्यूबवेल तो दो हज़ार नौ से ही है, नौ से ही।
2009 से है। अच्छा, ट्यूबवेल से खेती करने से कितना परिवर्तन जीवन में आ गया है?
नहीं है परिवर्तन है यार, अभी पानी गहराई में जा रहा है ना, तो वो फसल भी कम पानी वाली बो रहे हैं। अभी मैंने बीज तो श्री डूंगरगढ़ से ही लिया है, पाँच सौ दस बो रखा है, अभी वो पाँच सौ इक्यावन तो लगाया नहीं मैंने, पाँच सौ दस बो रखा है।
आपने बीज बीज कहाँ से लिया? आज आपने इस चौपाल में देखा कि हमारे किसान पाँच सौ इक्यावन की बात कर रहे हैं, जो आप पाँच सौ क्विंटल है, मुझे लगता है वो हज़ार क्विंटल हो जाएगा।
हम्म। नहीं, पाँच सौ भी इक्यावन का वो मदन बता रहा था, अच्छा रिजल्ट है इसका, दस क्विंटल से ऊपर बैठ रहा है। और अभी ये फसल है, यही चार पाँच बीघों में मैंने सूप लगाई है अभी। तो हाँ, सूप बो रखी है, पंद्रह बीघा में इसबगोल हो गया, ये कम पानी में तैयार हो जाता है।
आपने भी सौंफ लगाई है, दोनों तैयार हो गए हैं।
हाँ, तैयार हो गया।
अच्छा
अभी वो कम से कम छः सात बीघों में जीरा बोऊंगा मैं।
ये बताइए, अब देखिए जीरा भी आप लगाएंगे, इसबगोल आपने लगा दिया, सौंफ आपने नया जो कहीं ना कहीं कहते हैं इन्होंने काम किया वो भी यहाँ पर यहाँ सफल हो गया है। सरकार कितनी मदद कर रही है किसानों की?
नहीं, मदद कर रही है वो। मूंगफली में अगर कोई बीमारी हो तो मदन जी से डायरेक्ट बात करते हैं, वो अगर नहीं पहुंचते हैं तो वीडियो कॉलिंग पे बताते हैं वो।
अच्छा,
हाँ, मदन जी को दो तीन बार मैंने पूछा है।
मदन जी यानी कि कृषि विज्ञान वाले,
हाँ, वो फंकी साइड का कोई काम हो ना तो वीडियो कॉलिंग वो दिखा दो मेरे को फसल, मैं उपचार बता देता हूँ अगर नहीं पहुँचते तो भी।
ठीक है, बैठ जाइए। अब देखिए हमारा अगर किसान विभाग के अधिकारियों का नाम लेता हो तो समझ जाइए कि विभाग यहाँ पर कितना आता हो। विज्ञान से अगर आप जुड़कर खेती करेंगे तो राजस्थान के धोरों की धरती में कुछ भी हो सकता है। अब ये वो राजस्थान नहीं है जहाँ पानी नहीं होता, जहाँ जाने के लिए रास्ते नहीं होते। अब ये वो राजस्थान नहीं है जिसे आप पहले देखा करते थे। अब राजस्थान की तस्वीर बदल गई है। ये वो हरियाला राजस्थान है जहाँ किसान स्मार्ट खेती करता है और आज की खेती जो है, आज के समय के साथ जो खेती है वो विज्ञान से जुड़कर करता है। चलिए आज की चर्चा को यहीं खत्म करते हैं बेनीसर गांव में, लेकिन यहीं नहीं रुकेंगे, एक और गांव में चलेंगे, सरकार की योजनाओं पर बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।